तो क्या तेजस्वी यादव भी नौकरी के बदले जमीन लेते हैं? तो क्या तेजस्वी यादव भी लालू प्रसाद यादव की तरह अगर कोई सरकारी बहाली अपने दम पर निकलवाते हैं तो उसकी भरपाई के लिए लोगों से जमीन का मांग करते हैं? और क्या तेजस्वी यादव वाकई में हर उस अभ्यर्थी से जमीन मांगते हैं जो लोग नौकरी लेना चाहते हैं? और आपको लग रहा होगा कि हम पागल हो गए हैं, ऐसा ऐसा बात क्यों कह रहे हैं? तेजस्वी यादव की फैंस और आरजेडी के भक्त ये कहेंगे कि वाकई में उनके खिलाफ प्रोपागेंडा चलाया जा रहा है। तो देवी और सज्जनों, मिला जुला कर बात यह है कि हम कोई प्रोपागेंडा नहीं चला रहे हैं, ये प्रोपागेंडा भाजपा वाले चला रहे हैं। अब क्या, कैसे, क्यों हुआ है, यही आपको समझाएंगे हम इस वीडियो में। समझिए पहले इस बात को कि तेजस्वी यादव जब से उप मुख्यमंत्री बने हैं तब से हर पत्रकार उनसे यही सवाल पूछता है कि भाई साहब एक बात बताइए, आप 10 लाख नौकरी का वादा किए थे और आप 10 लाख नौकरी कब दीजिएगा? उसके बाद तेजस्वी यादव कहती है आपको थोड़ा सा इंतजार का मजा लेना पड़ेगा और हम आपको जल्द से जल्द नौकरी मुहैया करवा देंगे। बहरहाल उसके बाद तेजस्वी यादव पर आरोप लगने की शुरुआत हो चुकी है। तेजस्वी यादव बहुत सारा नौकरी निकाल रहे हैं। आज 4325 लोगों को नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है राजस्व विभाग के। हालांकि उस पर यह आरोप लग गया है कि 2 अगस्त को ही उनकी ज्वाइनिंग जो भाजपा के मंत्री थे रामसूरत राय, उन्होंने करवा दी थी। उसके बाद आज कैबिनेट की बैठक हुई और 7,990 पद निकाले गए स्वास्थ्य विभाग में, जिस पर बहाली की जाएगी। और इसके अलावा जब देखिए सवाल उठने लगे तब भाजपा वालों ने तेजस्वी यादव पर क्या सवाल उठाया। सिर्फ तेजस्वी यादव ही नहीं, नीतीश कुमार पर भी सवाल उठाया गया है। और सवाल यह है कि नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के थ्रू नौकरी के बदले जमीन वाला खेल कर रहे हैं। अब ये कौन कह रहा है और कैसे कह रहा है, इस वीडियो में हम आपको यही समझाएंगे। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष जिनका नाम है संजय जायसवाल, वो अपने Twitter पर लिखते हैं कि पिछले 4 महीनों से नीतीश जी ने 1,15,000 शिक्षकों की नौकरी और लगभग 1 लाख दूसरे विभागों की नौकरियों को जो एनडीए के शासनकाल में तय किया था उसे रोके रखा था। आपके मन में पाप था, इसीलिए आप रोज नौकरियों को निकालने के लिए हमसे आजकल का नाटक कर रहे थे। अब तो आप प्रधानमंत्री के दिवा स्वप्न वाली सरकार में हैं, कम से कम इन 2.5 लाख नौकरियों को जो एनडीए, एनडीए के समय के साथ मिलकर तय हुआ था उसे दे दीजिए। आप अच्छे से जानते हैं कि आपके उस्ताद तेजस्वी जी का 10 लाख नौकरी का वादा बिल्कुल झूठा है, लेकिन एनडीए में हम सोच समझकर बात किया करते थे। और उसके बाद Twitter पर संजय जायसवाल लिखते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि इन सब नौकरियों को आपने इसलिए रोक कर रखा है कि पहले आपके उस्ताद तेजस्वी जी उनके मां-बाप से जमीन दान में ले लें, फिर आप नौकरियां देने की शुरुआत करें। आप समझिएगा इस बात को। तो संजय जायसवाल इस बात का आरोप नीतीश कुमार पर लगा रहे हैं कि एनडीए की जब सरकार चल रही थी बिहार में जदयू और भाजपा की, तब जदयू और भाजपा ने मिलकर 2.5 लाख सरकारी नौकरी देने का प्लान तैयार कर लिया था। लेकिन संजय जायसवाल के मुताबिक नीतीश कुमार जानबूझकर वो बहाली नहीं निकाल रहे थे। संजय जायसवाल ने यह आरोप लगाया है कि अब उनको समझ में आ रहा है कि नीतीश कुमार वो बहाली क्यों नहीं निकाल रहे थे जिस बहाली की अनुशंसा भाजपा वाले कर रहे थे। संजय जायसवाल आगे कहते हैं कि इसीलिए आप आजकल का नाटक कर रहे थे। 1,15,000 शिक्षकों की बहाली का अनुशंसा किया था भाजपा ने, लेकिन संजय जायसवाल के अनुसार नीतीश कुमार ने इस बहाली को रोक दिया।
इसके अलावा अलग अलग विभाग विभागों में संजय जायसवाल ने यह कहा है कि एक लाख और रिक्तियां थी जिसको भरी जानी थी, लेकिन नीतीश कुमार जानबूझकर बहाली निकालने में आजकल का बहाना मार रहे थे। और उसके बाद संजय जायसवाल कहते हैं कि हम लोग यानी कि एनडीए वाले एकदम सोच समझकर प्रैक्टिकल बात करते थे, लेकिन आप अपने उस्ताद के चक्कर में लगे हुए थे। यहां पर उस्ताद का मतलब है तेजस्वी यादव। संजय जायसवाल उसके बाद कहते हैं कि कहीं आप तेजस्वी यादव का इस बात का तो इंतजार नहीं कर रहे हैं कि वो जमीन दान में ले ले, उसके बाद आप नौकरी निकाले। मतलब ये कि तेजस्वी यादव पर आरोप लगा दिया है संजय जायसवाल ने कि वो हो सकता है कि उन प्रत्याशियों से, उन अभ्यर्थियों से जमीन लें जिनको नौकरी दी जाएगी। संजय जायसवाल ने तेजस्वी यादव के मां बाप का भी जिक्र किया है, मतलब लालू यादव और राबड़ी देवी। और लालू यादव पर क्या केस है आपको पता है, रेलवे भर्ती घोटाला आपको पता होगा, जहां जमीन के बदले में नौकरियां दी गई। लालू यादव पर आरोप है कि उन्होंने जमीन लिया और उसके बदले में कई लोगों को नौकरी दे दी। और उसी के तहत आज संजय जायसवाल ने नीतीश कुमार पर आरोप लगाया कि आपने हमारे शासनकाल में जो नौकरियां दी जा रही थी उसको रोक कर रखा था, और अब जब तेजस्वी यादव के साथ आपकी सरकार बन गई है तो आप वही नौकरियों को धीरे धीरे ला रहे हैं। और उनको इस बात का शक है कि कहीं तेजस्वी यादव अपने माता पिता की तरह जमीन के बदले नौकरी ना देने का काम करना शुरू कर दें। बहरहाल इस बात में कितनी सच्चाई है ये आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। बाकी कोई अन्य खबर आएगी तो आपको हम इत्तला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।